आप सभी को नमस्कार, मेरा नाम Manoj Pandey और आप देख रहे हैं EV Hindi. दोस्तों आज एक बार फिर से मैं आ चुका हूं आप सभी के लिए लेकर कुछ EvNews, EV खबरें। और आज की इस EvNews में हम सबसे पहले बात करेंगे ev Sales की। जैसा कि आप जानते हैं कि अगस्त का महीना जा चुका है और सितंबर का महीना अब लग गया है, तो अगस्त के महीने में जितने भी इलेक्ट्रिक स्कूटर्स को लेकर सेल्स हुई उसका एक डाटा हमारे पास आ चुका है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं कि किस इलेक्ट्रिक स्कूटर ने इस बार सबसे ज़्यादा सेल्स की है। तो अगर हम यहाँ पर इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स की सेल्स की बात करें दोस्तों, तो नंबर 10 पर है बेनलिंग, जिन्होंने जुलाई में देखिए एक हज़ार एक सौ अड़सठ, one thousand one hundred sixty eight electric scooter sale किए थे। वहीं उन्होंने अगस्त में one thousand twenty seven electric scooter sales किए, जिस-, जिसके साथ उनकी सेल्स में 12.07 की एक गिरावट आई है। उसके बाद नंबर 9 पर है प्योर एनर्जी, जिन्होंने जुलाई में 999 इलेक्ट्रिक स्कूटर सेल्स किए थे और अगस्त में 862 इलेक्ट्रिक स्कूटर सेल्स किए हैं। इसी के साथ इनकी मंथ ऑन मंथ सेल में भी 13.71% की गिरावट आई है। इसके बाद है दोस्तों ओकाया। ओकाया ने दोस्तों जुलाई में 1076 इलेक्ट्रिक स्कूटर सेल किए थे और अगस्त में 873 इलेक्ट्रिक स्कूटर सेल किए हैं, जिसके साथ इनकी मंथ ऑन मंथ सेल्स में 18.87% की गिरावट आई है। उसके बाद दोस्तों जितेंद्र इलेक्ट्रिक, जिन्होंने जुलाई में 848 इलेक्ट्रिक स्कूटर सेल्स किए थे, वहीं अगस्त में 627 इलेक्ट्रिक स्कूटर सेल्स किए हैं, जिसके साथ इनकी मंथ ऑन मंथ सेल में 26.06% की गिरावट आई है। इसके बाद दोस्तों रिवॉल्ट, जिन्होंने जुलाई 2022 में 2317 इलेक्ट्रिक बाइक्स सेल की थी और अगस्त में इनकी सेल्स गिरकर 1620 इलेक्ट्रिक बाइक्स की रही है, जिसके साथ इनकी मंथ ऑन मंथ सेल में 30.08% की गिरावट आई है। और इसके बाद कुछ महीनों पहले नंबर 1 पर रही इलेक्ट्रिक टू व्हीलर की कंपनी ओला इलेक्ट्रिक अब नंबर 5th पोजीशन पर आ चुकी है। कंपनी ने दोस्तों जुलाई में 3853 यूनिट इलेक्ट्रिक स्कूटर सेल किए थे, वहीं अगस्त में इनकी ये सेल गिरकर अब 3397 यूनिट्स की रह चुकी है, जिसके साथ कंपनी की all over month on month sale में गिरावट आई है और ये गिरावट है दोस्तों 11.83% की। इसी के साथ पिछले महीने अपनी सेल्स में पीछे जा रही एथर एनर्जी ने एक यहाँ पर बाउंस बैक किया है और कंपनी की सेल्स में एक बहुत बड़ा इजाफा हुआ है। जैसे कि मैंने आपको कुछ समय पहले बताया था कि कंपनी ने अपने 50,000 इलेक्ट्रिक स्कूटर्स की जो है मैन्युफैक्चरिंग कंप्लीट कर दी है। तो यहाँ पर कंपनी अब टॉप फोर्थ पोजीशन पर आ चुकी है दोस्तों। और एथर एनर्जी ने जुलाई के महीने में 1281 इलेक्ट्रिक स्कूटर सेल किए थे और वहीं इस बार अगस्त में इन्होंने 5147 इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स सेल किए हैं, जिसके साथ कंपनी की ऑल ओवर सेल में मंथ ऑन मंथ सेल में 301 परसेंट का इजाफा आया है, जो कि सबसे ज़्यादा यहाँ पर ग्रोथ देखी गई है टॉप फाइव जो इलेक्ट्रिक टू व्हीलर्स की कंपनी है। इसके बाद जो नंबर थ्री पर है दोस्तों वो है एम्पियर इलेक्ट्रिक। कंपनी ने जुलाई 2022 में 6313 इलेक्ट्रिक स्कूटर सेल किए थे, जिसके बाद अगस्त में कंपनी ने 6287 इलेक्ट्रिक स्कूटर सेल किए, जिसके साथ इस कंपनी की भी मंथ ऑन मंथ सेल में गिरावट आई है 0.41 परसेंट की। और इस बार फिर से दोस्तों Okinawa Autotech number second position पर रही है। कंपनी ने इस बार यानी कि अगस्त के महीने में 8245 unit of electric scooter sale किए, जहां कंपनी ने जुलाई में 8098 इलेक्ट्रिक स्कूटर सेल किए थे, जिसके साथ कंपनी की मंथ ऑन मंथ सेल में दोस्तों सिर्फ 1.82 परसेंट की ही बढ़ावत यहां पर देखी गई है। उसके बाद हीरो इलेक्ट्रिक फिर से नंबर वन पोजीशन पर रहा है। कंपनी को जैसा कि आप जानते हैं, मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि आपको दिल्ली की तरफ से स्विच टू दिल्ली ईवी अवार्ड से भी नवाजा गया था और कंपनी यहां पर नंबर वन सेल कंपनी बनकर नजर आई है। हीरो इलेक्ट्रिक ने दोस्तों जुलाई के महीने में इलेक्ट्रिक स्कूटर सेल किए थे 8786 और वहीं अब अगस्त के महीने में सेल किए हैं 10,213, जिसका मतलब कंपनी की जो मंथ ऑन मंथ सेल है वो 16.24 परसेंट से बड़ी है। तो अगर यहाँ पर मंथ ऑन मंथ सेल को देखा जाए दोस्तों तो यहाँ पर एथर एनर्जी नंबर वन पोजीशन पर नजर आती है, लेकिन वहीं अगर यहाँ पर यूनिट ऑफ सेल्स को देखा जाए तो हीरो इलेक्ट्रिक यहाँ पर नंबर वन पोजीशन पर नजर आती है। अब अगर बात करें दोस्तों टाटा की इलेक्ट्रिक कार्स की सेल्स के बारे में, तो यहाँ पर अगस्त के महीने में टाटा ने 3845 इलेक्ट्रिक कार्स सेल की हैं, जो कि उनके पिछले साल अगस्त से कई ज़्यादा है। अगस्त के महीने में टाटा ने 1022 इलेक्ट्रिक कार सेल्स की थी, लेकिन ईयर ऑन ईयर ये ग्रोथ बढ़ी है। लेकिन अगर हम मंथ ऑन मंथ देखें तो टाटा ने जुलाई में अपनी सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक कार सेल्स की थी। जुलाई के महीने में टाटा ने 4022 इलेक्ट्रिक कार सेल्स की थी, वहीं पर अब ये डिक्लाइन होकर अगस्त में 3845 इलेक्ट्रिक कार्स पर आ चुकी है। तो यहाँ पर कंपनी ने मंथ ऑन मंथ सेल में 4.5 परसेंट की गिरावट देखी है। चलिए दोस्तों, ये तो थी अगस्त की EV सेल। अब बढ़ते हैं आज की दूसरी खबर की ओर। तो देखिए, जिन्होंने ओला एस वन को 499 का अमाउंट देकर रिजर्व किया था 31 अगस्त से पहले, अब वह जाकर इसे परचेज कर सकते हैं। ओला एस वन के द्वारा इसकी परचेज विंडो ओपन कर दी गई है। और आज की दो अगली बड़ी खबर है दोस्तों वो ये है, स्कोडा की तरफ से उनके नए लोगों के साथ उनके नई इलेक्ट्रिक एसयूवी का कंसेप्ट दोस्तों रिवील कर दिया गया है। पहली बात कि जो नया लोगो होगा वो एक वर्ड मार्क लोगो होगा, और दूसरी बात कि जो नई इलेक्ट्रिक एसयूवी कार का कंसेप्ट रिवील किया है इसका नाम होगा विजन 75। इस इलेक्ट्रिक कार के आप क्लीन डिज़ाइन को बड़े गौर से देख सकते हैं। यहाँ पर ग्रीन कलर में इस इलेक्ट्रिक कार को दर्शाया गया है दोस्तों।
बात करें अगर इसके स्पेसिफिकेशंस की तो इस इलेक्ट्रिक एसयूवी में दोस्तों 89 किलो वाट आवर की बैटरी का इस्तेमाल किया गया है, जो 600 किलोमीटर रेंज का दावा कर सकती है। ये एक सेवन सीटर एसयूवी होगी जिसमें एक परिवार आराम से बैठ सकता है। अब इलेक्ट्रिक एसयूवी की बात हो ही रही है तो क्यों ना बढ़ते हैं अपनी अगली खबर की ओर, जहां दोस्तों आनंद महिंद्रा जी द्वारा एक नया टीज़र और लॉन्च कर दिया गया है ई एक्स यू वी फोर हंड्रेड का। मैं आपको याद दिला दूं कि दोस्तों ई एक्स यू वी फोर हंड्रेड वही इलेक्ट्रिक कार है जो 8 सितंबर को लॉन्च की जाने वाली है महिंद्रा के द्वारा। अगर मैं इस टीज़र की बात करूं तो इस टीज़र में ज़्यादा कुछ नहीं दिखाई देता और ना ही ज़्यादा कुछ समझ आता है, सिर्फ इसमें आपको कार का चार्जिंग पोर्ट और एलईडी डीआरएल और हेडलैम्प दिखाई देते हैं। लेकिन एक बात तय है कि जैसे ही ये कार 8 सितंबर को लॉन्च होगी तो इस कार से जुड़ी जानकारियां आपको हमारे इस चैनल के माध्यम से मिल जाएगी। और आज की दोस्तों अगली जो खबर है वो है most awaited electric scooter Simple One की तरफ से। सिंपल वन जैसा कि आप जानते हैं टेस्ट राइड के लिए अभी जयपुर पहुंचा था और जयपुर में जब इन्होंने टेस्ट राइड करी तो वहां पर जो मौजूद टेस्ट राइड करने वाले लोग थे उनकी तरफ से इन्होंने कुछ रिव्यू लिए, जिसको लेकर एक वीडियो अपने यूट्यूब चैनल पर इन्होंने शेयर किया है। वीडियो की अगर बात करूं तो जितने भी लोग उस वीडियो में दिखाए गए हैं उन सभी लोगों का जो, जो रिव्यू है सिंपल वन के लुक्स को लेकर, एक्सेलरेशन को लेकर, टॉप स्पीड को लेकर, वो पॉजिटिव ही नज़र आता है और मुझे लगता है शायद इस वजह से ही कंपनी ने इसे अपने यूट्यूब चैनल पर पोस्ट किया है। आज की अगली खबर दोस्तों हीरो इलेक्ट्रिक की तरफ से। पिछले काफ़ी समय से आपने किसी ना किसी सोशल मीडिया ऐप में हीरो की एक रेड कलर की इलेक्ट्रिक बाइक की फुटेज देखी होगी अगर आप एक ईवी फॉलोअर हैं। तो आज मैं आपको उस बाइक से रिलेटेड कुछ जानकारी देता हूं दोस्तों। देखिए ये हीरो की अपकमिंग इलेक्ट्रिक बाइक है और उसका नाम है हीरो ए ई फोर्टी सेवन। काफ़ी ज़्यादा सिमिलर है ए के फोर्टी सेवन से। तो इस ए ई फोर्टी सेवन को अगर मैं बात करूं दोस्तों तो ये इस साल दिसंबर एंड तक लॉन्च की जा सकती है। और अगर मैं बात करूं इसके स्पेसिफिकेशंस की तो इस बाइक में आपको 85 किलोमीटर पर आवर की टॉप स्पीड और 160 किलोमीटर के आसपास की रेंज मिल सकती है। इस बाइक में 3.5 किलोवाट की लिथियम आयन रिमूवेबल बैटरी का इस्तेमाल किया गया है और 4 किलोवाट की हब मोटर का इस्तेमाल इस बाइक में किया गया है। इसी के साथ इस बाइक का एक्सेलरेशन है दोस्तों 0 to 60 kilometre per hour 9 seconds में। और अगर मैं बात करूं इस बाइक में मिलने वाले और फीचर्स के बारे में तो दोस्तों आपको इस बाइक में geo fencing, GPS navigation, USB port और walk and reverse assist, cruise control, इस तरह के अन्य फीचर्स भी आपको इस बाइक में मिल जाएंगे। इसी के साथ इस बाइक की जो एक्सपेक्टेड प्राइस है दोस्तों वो है 1.3 से लेकर 1.5 लाख रुपीस तक। लेकिन इतना ही नहीं, हीरो के और भी कई प्लान्स हैं इंडियन मार्केट को लेकर और हीरो और भी कई नई इलेक्ट्रिक बाइक्स यहाँ पर लॉन्च करने वाला है, जिनमें से ए ई फोर्टी सेवन एक बाइक है। अगर मैं बात करूँ बाकी बाइक्स के बारे में तो Hero total five electric bikes launch कर सकता है, जिसमें से पहली इलेक्ट्रिक बाइक हो, हो सकती है हीरो इलेक्ट्रिक ए ई ट्वेंटी नाइन, जिसकी कीमत 85,000 तक हो सकती है। अगली होगी हीरो इलेक्ट्रिक ए ई थ्री, जिसकी कीमत 1.50 लाख तक हो सकती है। उसके बाद है हीरो इलेक्ट्रिक ए ई एट, जिसकी कीमत 70,000 के आसपास हो सकती है। और अगली बाइक होगी दोस्तों हीरो इलेक्ट्रिक ए ई सेवेंटी फाइव, जिसकी कीमत 80,000 के आसपास हो सकती है। और at last Hero electric A E forty seven, जिसके बारे में मैं आपको बता चुका हूँ। अब दोस्तों इलेक्ट्रिक बाइक के बारे में बात हो रही है तो आज की अगली बड़ी खबर इलेक्ट्रिक बाइक के बारे में ही है। मार्केट में एक और नई इलेक्ट्रिक बाइक hop oxo आने वाली है दोस्तों। कंपनी के द्वारा इस बाइक के बारे में ज़्यादा डिटेल्स रिवील नहीं की गई हैं, बस इसके लुक्स को दिखाया गया है। और लुक्स की अगर मैं बात करूं तो ये देखने में थोड़े बहुत यामा एफ जेड एफ आई जैसे दिखते हैं और सामने की तरफ से मुझे थोड़ा सा इसमें प्योर इटरेस 350 का टच नज़र आया। बाइक की अगर स्पेसिफिकेशन की बात की जाए तो कोई भी स्पेसिफिकेशन यहाँ पर रिवील नहीं की गई है। इसके लिए हमें 5 सितंबर का वेट करना पड़ेगा और अंदाज़ा लगाया जा रहा है कि इस बाइक में 100 से 150 किलोमीटर तक की रेंज मिल सकती है। लेकिन एक बात ज़रूर तय है दोस्तों, 5 सितंबर को हमारे चैनल के माध्यम से इस बाइक के बारे में आपको अन्य जानकारी अवश्य ही मिल जाएगी। तो बस आज के लिए इतना ही। आज के समाचार यहीं समाप्त होते हैं और वीडियो अगर आप यहाँ तक देख चुके हैं तो कृपया नीचे दिख रहे सब्सक्राइब बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि ऐसे ही अन्य EvEhindi में लेके आता रहूं और ऐसे ही EV संबंधित जानकारी हम आप तक पहुंचाते रहें। हम मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए गो ग्रीन गो इलेक्ट्रिक।